Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the medicines for allergy. कि जो हमें एलर्जी होती है उसको ठीक करने के लिए जो हम मेडिसिन्स वगैरह यूज़ करते हैं, किस तरह से हम उसकी ट्रीटमेंट करते हैं, उसके बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में डिटेल में स्टडी करेंगे। तो यहाँ पे टाइटल स्लाइड के ऊपर आप देख सकते हो कि अलग-अलग मेडिसिन्स के नाम के, लाइक यहाँ पे है सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड है, Levocetirizine के टैबलेट्स है, फेक्सोफिनाडिन है, Avil है, उसके अलावा क्लोरफेनिरामाइन मैलेट टाइप देखें तो ये सभी अलग-अलग ऐसे मेडिसिन है कि जो यूज़ करते हैं हम एलर्जी को ठीक करने के लिए। तो ये सभी के बारे में डिटेल में जानना ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं ये वीडियो लेक्चर में कि स्पेशली हम एलर्जी के लिए कौन से मेडिसिन यूज़ होंगे और इससे हमें रिलीफ मिलता है फ्रॉम स्नीजिंग है, रनी नोज है, itchy and watery eye, itchy nose और थ्रॉट की जो सिम्टम्स बनते हैं एलर्जी के, कि एलर्जी जब हमें होती है तो बॉडी के अंदर जो चेंजेस होते हैं, फेरफार होते हैं, और उसको एलिमिनेट करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए जो हम मेडिकेशंस को यूज़ करते हैं वो एंटी एलर्जिक भी कहा जाता है, एंटी ALLERGY MEDICINES और medications for to treat the allergy. तो ये सभी को आप डिटेल में जानते हैं। तो this expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Raval, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, PhD pursuing, assistant professor and founder of PharmaRocks, pursuing the PhD from Gujarat Technological University, Ahmedabad, Gujarat, India. तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप सभी के सपोर्ट के कारण PharmaRocks ने अपने एक लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर कंप्लीट किए, जिसके कारण सिल्वर बटन की जो यूट्यूब क्रिएटर अवार्ड है उससे हमें सम्मानित किया है। तो thank you friends for be in a one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon, never miss any video of PharmaRocks. PharmaRocks का मोबाइल ऐप भी अवेलेबल है, तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से आपको डाउनलोड करिए, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी आपको डाउनलोड कर सकते हैं। जो लिंक्स है वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर से चेक करिए एंड एक्सेस करिए। स्टडी मटेरियल है, टेस्ट सीरीज़ है एंड द वीडियो लेक्चर। तो test series, video lecture, study material के लिए आप nine zero one six three one two zero two zero ये नंबर पे भी हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, और डायरेक्टली डाउनलोड करिए ऐप PharmaRocks की एंड्रॉयड ऐप है गूगल प्ले स्टोर पर और Apple iPhone app on app store. Check the link in a description box.
तो टॉपिक के अंदर जो हमें मेडिकेशंस के बारे में सीखना है उससे पहले कुछ जान लेते हैं एलर्जी के बारे में कि एलर्जी एक्चुअली है क्या और कैसे होती है। तो WHAT IS ALLERGY? WHAT IS ALLERGY? तो एलर्जी जो हम कहें सिंपली तो एक इम्यून रिस्पॉन्स है। सिंपली मैं एलर्जी के बारे में आपको कुछ समझाऊं तो एलर्जी क्या है, एक तो हमारी बॉडी का एक इम्यून रिस्पॉन्स कह सकते हैं हम, इम्यून रिस्पॉन्स। और ये इम्यून रिस्पॉन्स भी कैसा है, एबनॉर्मल। कि एबनॉर्मल जो बिहेवियर होता है, एबनॉर्मल जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है हमारी इम्यून सिस्टम के कारण, तो और वो भी जब कि जब आ, हमारा बॉडी के अंदर, हमारे बॉडी के अंदर कोई फॉरेन सब्सटेंस एंटर होते हैं जिसको हम कहते हैं यूजुअली ALLERGENS। तो ये ALLERGENS एक तरीके से काम करते हैं एंटीजन का, और उसके कारण हमारे बॉडी के अंदर कुछ ऐसे केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं कि जो रिस्पॉन्सिबल है एलर्जिक रिएक्शंस के लिए, कि जो अलग-अलग एलर्जिक रिएक्शंस होती है उसके रिलेटेड जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं वो डेवलप होने के अंदर वो केमिकल्स रिस्पॉन्सिबल है। और उसी में से एक पॉपुलर है वो है हिस्टामाइन। तो a condition in which the immune system react abnormally to foreign substance that is called a allergens. के ALLERGENS के सामने हमारा इम्यून सिस्टम एबनॉर्मली रिएक्ट करता है, एबनॉर्मल उसके हमें रिस्पॉन्सेस देखने को मिलते हैं, तो ये कहा जाता है एलर्जी। एलर्जी का एक और डेफिनेशन है कि जो एग्जाम के अंदर पूछा जाता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर, तो allergy as an exaggerated reaction by immune system to some harmless substances. यहाँ पे हार्मलेस वर्ड इसलिए यूज किया गया है बिकॉज समझो कि allergen के अलग-अलग टाइप्स होते हैं, अलग-अलग एग्जाम्पल होते हैं, कि लाइक उसमें से एक एग्जाम्पल है डस्ट माइट्स। तो कुछ लोगों को डस्ट की एलर्जी होती है। तो समझो कि मेरे पास दो पर्सन है कि ये है पर्सन ए और ये है पर्सन बी। अब पर्सन ए है उसको एलर्जी है डस्ट की, डस्ट की एलर्जी है, और पर्सन बी है वो है नो एलर्जी, No allergy of dust. तो ये पर्सन है जब ये डस्ट के कांटेक्ट में आएगा तो उसके अंदर अलग-अलग जो एलर्जिक रिएक्शंस प्रोड्यूस होगी, जबकि ये जो पर्सन बी है वो उसके कांटेक्ट में आता है तो उसके लिए वो कम्प्लीटली हार्मलेस सब्सटेंस है। इसीलिए जो allergens है उसको हम, अ, कहते हैं, अ, हार्मलेस सब्सटेंस, because कुछ लोगों को वो अफेक्ट करते हैं कि जिनको उनकी एलर्जी होती है और जो दूसरे पर्सन है उनको उसका कोई भी इफेक्ट नहीं होता। तो harmless substances called allergens which normally does not affect most people. कि ज़्यादातर क्योंकि एटमॉस्फेयर में आप देखिए डस्ट तो हर जगह पे प्रेजेंट है, बट जिसको डस्ट की एलर्जी है उसी को ये एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं और आगे जाके कॉम्प्लिकेशंस होते हैं डस्ट के कारण। वैसे बहुत सारे ऐसे allergens है कि वो हम आगे सीखेंगे कि उसके कारण कोई पर्सन ए है उसको एलर्जी है और पर्सन बी है उसको उसकी कोई एलर्जी नहीं है। तो इसी के कारण जो allergens है उसको हम कहते हैं हार्मलेस सब्सटेंस, because किसी के लिए वो हार्मलेस है तो किसी के लिए वो, अ, किसी के लिए वो हार्मफुल है तो किसी के लिए वो हार्मलेस है, because जिसको एलर्जी है उसी को वो सब्सटेंस से प्रॉब्लम होता है, जिसको एलर्जी नहीं है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो allergies also known as a allergic disease are a number of condition caused by hypersensitivity of the immune system to typically harmless substance in the environment. कि जो हमारे एनवायरनमेंट के अंदर कुछ ऐसे सब्सटेंस है कि जो हार्मलेस है और उनके कारण जो हाइपर सेंसिटिविटी देखने को मिलती है, कि एक हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस देखने को मिलती है और जिसके कारण कुछ लोगों को एक्जिमा होता है, इची माउथ होता है, swelling face, swelling tongue, swelling of the lips, nausea vomiting होता है, एब्डोमिनल पेन होता है, trouble in breathing, dizziness and कई बार डायरिया भी होता है। तो ये कुछ, अ, जो सिम्टम्स का है वो डेवलप होते हैं जब पर्सन को, and this disease include the high fever, कई बार आपको हाई फीवर भी हो जाता है, फूड एलर्जीज हो जाती है, एटोपिक डर्मेटाइटिस जिसके अंदर स्पेशली एक्जिमा हम कहें, इचीनेस कहें, रैशेस डेवलप होते हैं। एलर्जी के कारण कई बार लोगों को अस्थमा भी हो जाता है एंड एनाफाइलेक्सिस भी होता है।
तो ये है एलर्जी कि एलर्जी के अंदर जो रिस्पॉन्सिबल जो सब्सटेंस है कि जिसको हम कहते हैं allergens, allergens के कारण एलर्जिक डिसीज या फिर कंडीशन प्रोड्यूस होती है और जिसके अंदर हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस हमें देखने को मिलती है, specially due to some harmless substances in the environment call the allergens. तो यहाँ पे ये स्लाइड पे आप खास अच्छे से फोकस करिए कि जिससे आपका कॉन्सेप्ट काफ़ी क्लियर होगा कि what are the allergens, allergens क्या है। तो allergens are harmless substance, allergens are harmless substances that are foreign to body, can cause an allergic reaction in some people, इसलिए उनको हम allergen कहते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट समझिए, यहाँ पे ये पॉइंट लिखा है कि in some people, in some people, because ये जो सब्सटेंस है वो सभी को अफेक्ट नहीं करते कि लाइक जो पर्सन को पीनट की एलर्जी है उसी को पीनट्स यूज़ करने से या फिर पीनट ऑयल यूज़ करने से एलर्जी होगी, अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस हो गए, सिम्टम्स डेवलप हो गए, जबकि दूसरा पर्सन ऐसा है कि उसको पीनट की कोई भी एलर्जी नहीं है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सेम लाइक that कई बार जो हाउस होल्ड डस्ट होती है कि समझो कि आपके बुक्स के ऊपर डस्ट जमा हुई है, आपके जो रूम के अंदर कई जगह पे कि जहाँ पे रेगुलर यूज़ ना होता वहाँ पे कई बार डस्ट जमा हो जाती है और जब आप वो डस्ट के कांटेक्ट में आते हैं तो तुरंत आपको उसके सिम्टम्स डेवलप होते हैं कि लाइक आपका ईचिंग होती है, आपको वाटरी आइज हो जाती है, कि आँखों में से पानी आता है, थ्रॉट इन्फेक्शन जैसा आपको लगता है, रनी नोज़ के तुरंत आपके नोज़ में से पानी आए, एज वेल एज जो स्नीजिंग तो कॉमन है कि जैसे ही समझो कि ये डस्ट आपको लगती है तो तुरंत स्नीजिंग आ जाती है। तो ये क्या है, एक टाइप का एलर्जी है। ये सभी को नहीं है because कुछ लोग ऐसे होते हैं कि कंटिन्यूसली डस्ट के अंदर ही काम करते होते हैं तो भी उनको कुछ नहीं होता, because ये जो सब्सटेंसेस है वो हार्मलेस सब्सटेंसेस है, सिर्फ कुछ ही लोगों को अफेक्ट करते हैं कि जिनको उनकी एलर्जीज होती है। जिसके एग्जाम्पल से कुछ पोलन है कि जो फ्लावर्स के जो पोलन्स होते हैं वो कुछ लोगों को काफ़ी पसंद होते हैं और कुछ लोग जैसे ही उनकी स्मेल लेते हैं तो तुरंत उनको स्नीजिंग वगैरह होता है। तो ये है फर्स्ट पोलन, फिर हाउस डस्ट और उसके अंदर प्रेजेंट उसके माइट्स, फिर मोल्ड है, Animal dander are the example of allergens. कुछ और उसके एग्जाम्पल देखें तो फ्लोरेसेंस, साइट्रस फ्रूट्स, स्ट्रॉबेरी है, इंसेक्ट बाइट्स है, पेट हेयर है, फिश है, मिल्क है, फिर हाउस होल्ड डस्ट यहाँ पे हम देख सकते हैं और उसके अंदर प्रेजेंट माइट्स, फिर पीनट्स है, नट्स वगैरह है और सेल्फिश है, और फिर मोलेक्स जो हम कहते हैं, सेरियल्स कंटेनिंग ग्लूटेन, कि कई बार कुछ सेरियल्स ऐसे होती है कि जिसके अंदर ग्लूटेन होता है उसकी भी लो, लोगों को एलर्जी होती है। सोया की एलर्जी होती है कुछ लोगों को, सीसम सीड्स है, सेलेरी है, मोलेसिस की जो सेल्फिश, फिर फिश, एग, मिल्क, मस्टर्ड है, ल्यूपिन है एंड सल्फर डाइऑक्साइड। तो ये सब है allergens के जिसके कारण हमें आ, किसी भी तरह की एलर्जी होती है और इसके कारण अलग अलग डिसीज, डिसऑर्डर्स और कॉम्प्लिकेशंस फॉर्म होते हैं। तो एलर्जी के हम कोजेस समझे तो एलर्जी होने के कोजेस देखे, एलर्जिक रिनिटिस की जिसको हम हाई फीवर कहते हैं, फिर डस्ट एलर्जी, स्किन एलर्जी होती है कई बार। कि टाइप्स ऑफ एलर्जीज हम देखें कि अलग अलग जो उसके कोजेज है उसके कारण टाइप्स ऑफ एलर्जी, तो पेट एलर्जी होती है कि किसी पेट्स के कारण कि जो कुछ एनिमल जो आप घर पे रखते हैं शौक के कारण, तो उसकी भी कुछ लोगों को एलर्जी होती है और उसके कारण भी वो बीमार हो जाते हैं। कुछ लोगों को इंसेक्ट की एलर्जी होती है तो वो भी एक टाइप बनता है एलर्जी का। फिर मेटल निकल एलर्जी, कुछ लोग समझो कि ऐसे मेटल्स के कांटेक्ट में आते हैं तो भी उनको एलर्जी हो जाती है। फिर ड्रग मेडिकेशन से एलर्जी के कुछ मेडिकेशंस की भी एलर्जी होती है कि गलती से आप उनको वो इंजेक्शन देते, वो मेडिसिन्स देते तो तुरंत उनके बॉडी ऊपर रिएक्शंस देखने को मिलते। तो एलर्जी है वो किसी डायग्नोसिस से ऐसे पता नहीं चलता। जब आप उस टाइप के कोई चीज़ के कांटेक्ट में आते और उसके कारण समझे कि कोई एबनॉर्मल रिएक्शंस आपके बॉडी के अंदर होते हैं, उसके बाद पता चलता है कि समझो कि आपने आ, कोई ऐसा फूड खा लिया कि समझो कि आपने यूज़ किया है पाइनएप्पल। यूजुअली पाइनएप्पल जो है वो काफ़ी लोगों को पसंद होता है, बट समझो कि आपको पाइनएप्पल की एलर्जी होगी तो पाइनएप्पल खाने के बाद आपको स्किन के ऊपर आपको रैशेस देखने को मिले हैं। तो आपके साथ समझो कि आप पांच फ्रेंड गए हैं, पांचों फ्रेंड के अंदर ने खाया था पाइनएप्पल, कि A B C D and E, ये पांच हम लोग कंसिडर करते हैं। तो पांचों लोगों ने पाइनएप्पल खाया था, बट उसमें से पर्सन ए को ही सिर्फ होते हैं स्किन के ऊपर रैशेस, जबकि यहाँ पे हम क्रॉस करते हैं मतलब कि कोई सिम्टम्स देखने को नहीं मिल रहा। उसका मतलब ये हुआ कि पर्सन ए को पाइनएप्पल की एलर्जी है। तो अब दूसरी बार जब ये रैशेस होने के बाद जब कोई आप डॉक्टर के पास जाते हो, कोई फिजिशियंस के बाद, और वो आपका प्रॉपर पेशेंट काउंसलिंग करते हैं और आपको पूछते हैं कि आपने क्या खाया था, क्या एक्टिविटीज़ वगैरह की थी, तो उस पर से फिर डायग्नोस होगा कि आपने पाइनएप्पल खाया था और उसके कारण आपको स्किन रैशेस हुए हैं। इवन आपकी हिस्ट्री भी वो चेक करेंगे कि हिस्ट्री में कई बार कुछ कोई बार ऐसा हुआ है, तो आप कहेंगे हाँ, हिस्ट्री में भी मैंने पास्ट के अंदर भी कई बार मैंने जब पाइनएप्पल वगैरह यूज़ किया था तो उससे मुझे तुरंत एलर्जी हुई थी इस तरह से। तो उस वक्त फिर वो कंफर्म हो जाता है कि आपको पाइनएप्पल की एलर्जी है, तो पाइनएप्पल आपके लिए फिर बन जाएगा allergen. Because कि आप जब पाइनएप्पल यूज़ करते हैं तो ही आपको एलर्जी होती है, जबकि दूसरे पर्सन उसको यूज़ करते हैं तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं था, because ये allergen है, हार्मलेस सब्सटेंस है, कुछ ही लोगों को वो एलर्जी करता है कि जिनको उसकी एलर्जी होती है। सेम लाइक that हम दूसरे भी काफ़ी एग्जांपल्स दे सकते हैं। ये तो फूड है, कुछ मेडिकेशंस भी होते हैं कि समझो कि किसी को आप एसिक्लोफेनेक है, तो एसिक्लोफेनेक तो आप सभी को पता है कि यूजुअली हम यूज़ करते हैं पेन किलर के तौर के, बट एसिक्लोफेनेक लेने से कई लोगों को नोजिया वॉमिटिंग जैसा हो जाता है, दूसरे एलर्जिक सिम्टम्स उसके बॉडी पर डेवलप होते हैं, तो ये फिर ये मेडिकेशन उसके लिए बन जाता है ड्रग मेडिकेशन एलर्जी। वैसे ही फूड है, डस्ट है, स्किन एलर्जी है, पेट एलर्जी, इंसेक्ट की allergy as well as nickel की एलर्जी वगैरह होती है। तो उसके हम कोजेज समझे तो स्किन के कांटेक्ट में समझो कि आप आते हैं कि कोई पॉइजनस प्लांट है, लेटेक्स है, एनिमल डेंडर है, कुछ ज्वेलरीज। कई बार देखो कि सिंपली मैं एग्जांपल देता हूँ आपको कि नोज पिन आप यूज़ करते हैं या फिर ईयर पिन्स वगैरह आप यूज़ करते हैं, तो कई बार कुछ गर्ल्स को ऐसा होता है कि समझो कि कोई ज्वेलरी ऐसी आप नोज पिन लगाए, ईयर्स के अंदर पिन्स हो या फिर ईयर की रिंग्स वगैरह हो, तो उसके कारण क्या होता है, कई बार एलर्जी जैसा होता है, वहाँ पे पेन होता है, कई बार वहाँ पे पस वगैरह भी डेवलप होता है। तो ये मतलब ये होगा कि वो ज्वेलरी का जो मेटल था उसकी आपको एलर्जी है, तो जब वो रिमूव कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली वो डिसअपियर भी हो जाता है उसके सिम्टम। और जब आप फिर से वो ज्वेलरी को यूज़ करते हैं, नोज पिन आप लगाते हैं या फिर ईयर पिन्स, ईयर रिंग्स वगैरह, तो उससे आपको एलर्जी हो जाती है। तो ये है एक EALLERGENS। वैसे ही मिल्क का है कि मिल्क जो है वो वैसे तो काफ़ी बेनिफिशियल है, हम यूजुअली यूज़ करते हैं, बट कुछ लोगों को मिल्क के कारण क्या होता है, डायरिया हो जाते हैं कि उनको वो मिल्क है वो सूट नहीं करता, तो वो फिर उनके लिए allergen का काम करता है। लाइक that medication से, नट्स एंड सेल्फी से, फिर जो बी होती है कि जिसको मधुमक्खियाँ कहते हैं, उसके अलावा मेडिकेशंस इंजेक्शन में भी, फिर पोलन से, dust, mould and meadow and animal dander. तो ये सब है एनर्जी के एलर्जी के लिए कोजेज और उनके कारण होने वाली अलग-अलग टाइप्स की एलर्जी। सिम्टम्स देखें तो सिम्टम्स के अंदर तो सबसे ज़्यादा जो सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं, एलर्जी जैसे होती है किसी को, तो स्किन पे रैशेस डेवलप हो जाते हैं कई बार कि कुछ ऐसे allergens के आप कांटेक्ट में आ जाते हैं कि जिसकी आपको एलर्जी है तो स्किन के ऊपर आपको रैशेस होते हैं। लैक्रीमेशन मतलब कि आंखों में से पानी आता है आपके, स्नीजिंग होता है, रनी रोज रहता है कि आपका जो नोज़ के नोज़ में से पानी आता है कि जैसे फ्लू लाइक सिम्टम्स हम कहते हैं, लाइक that. पूरी बॉडी पे आपको इचिंग होती है, रेड आइज हो जाती है और उनमें से साथ ही साथ पानी भी निकलता है कि जिसको हम कहते हैं लैक्रीमेशन। फिर एक्जेमा और इचिंग कि पूरे बॉडी पे आपको इतनी खंज जाती है कि आप जो है उसको टॉलरेट नहीं कर पाते। इवन माउथ के अंदर, थ्रॉट के अंदर भी आपको इचीनेस जैसा देखने को मिलता है। आपका फेस स्वेलिंग हो जाता है तुरंत कि कई बार आप देखो कि जो बीज वगैरह है, इंसेक्ट है, वैसे उनके बाइट्स होने के कारण भी कई लोगों को उसका जो रिएक्शन होता है और तुरंत उनके बॉडी के अंदर आप देखिए और स्पेशल जो फेस होता है वो काफ़ी स्वेलो हो जाता है, तो वो एक सिम्टम डेवलप होता है एलर्जी के कारण। कुछ लोगों की टंग का स्वेलिंग हो जाता है, लिप्स स्वेलो हो जाते हैं, लिप्स का आपको स्वेलिंग देखने को मिलता है, नोजिया वॉमिटिंग होता है, एब्डोमिनल पेन कि एब्डोमिनल में क्रैम्प्स आते हैं, पेन्स होता है, ब्रीथिंग के अंदर ट्रबलिंग होती है, डिजीनेस होती है एंड डायरिया भी होते हैं।
तो ये सब है एलर्जीज। और अब जानते हैं उसको प्रिवेंट कैसे करें कि अवॉइड your allergens, कि अगर आपको एक बार पता चल गया है कि ये चीज़ की मुझे एलर्जी है तो उससे आप दूर रहिए। कि समझो कि आपको डेयरी प्रोडक्ट से एलर्जी है तो उससे दूर रहिए, शुगर से एलर्जी है तो उससे उसका ऑप्शन है शुगर फ्री है, लैक्टोज की एलर्जी है तो लैक्टोज फ्री आप यूज़ करिए मटेरियल, ग्लूटेन की एनर्जी है एलर्जी है तो वो वो अवॉइड करिए, एग की एलर्जी है तो उसको अवॉइड करिए, सेल्फिश की एलर्जी है तो उसको अवॉइड करिए। मतलब कि जितने भी आपके allergens है वो सभी से आप दूर रहिए। फिर जो भी आपको मेडिसिन्स प्रिस्क्राइब की जाती है एलर्जी के अंदर वो तुरंत आप यूज़ करिए कि अगर आपको जब ऐसा कुछ होता है तो। If you are at the risk for anaphylaxis, कि कई बार लोगों को एनाफाइलेक्सिस शॉक होता है, पेशेंट अनकॉन्शियस भी हो जाता है, कई बार डेथ भी होती है, तो उस वक्त समझो कि आपको प्रिकॉशंस के तौर पे दिया है एपिनेफ्रिन, तो ऑटो एपिनेफ्रिन ऑटो इंजेक्टर्स आपके साथ रखिए at all times if you are risk for anaphylaxis. उसका एक एग्जांपल मैं देता हूँ कि एपिनेफ्रिन ऑटो इंजेक्टर तो है ही, बट उसके अलावा आप देखिए अस्थमा का जो पंप है कि आपको अस्थमा है तो अस्थमा भी एक एलर्जी है कि एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे आपको अस्थमा होता है और उसके कारण आपके लंग्स वगैरह आगे जाके डैमेज होते हैं। तो उसके लिए जो आपका प्रिकॉशंस के तौर पे हम कहें तो जो हम उसका इन्हेलर जो कहते हैं वो हमेशा आपके साथ रखिए कि जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, कि हमेशा आपके साथ ही रखिए और वो रेगुलर चेकअप करते रहे कि उसके अंदर प्रॉपर मेडिकेशंस और उसके अंदर डोज कितने हैं। और ऐसा होता है कि एक्स्ट्रा भी आप आपके साथ कैरी कर सकते हैं कि जो एक स्पेयर में आपके साथ रहेगा कि जो आपको इमरजेंसी के अंदर काम आ सके। तो इस तरह से जो ऑटो इंजेक्टर्स होते हैं एपिनेफ्रिन के, कि समझो कि आपको एनाफाइलेक्सिस शॉक होता है कई बार और ऐसे रिस्क है आपके अंदर और आपको प्रॉपर एडवाइस भी दी गई है फिजिशियंस के द्वारा, तो वो आपके साथ रह के जिससे आप प्रिवेंट कर सकते हैं allergy. Keep a diary and wear a medical alert bracelet और नेकलेस की जो अभी लेटेस्ट ट्रेंडिंग्स में है कि जो ब्रेसलेट वगैरह होते हैं कि जो बायोसेंसर्स का काम करते हैं कि आपके पल्स रेट बताते हैं, आपको वॉकिंग आपने कितना किया वो बताते हैं, आपके बीट्स कितने हुए वो भी दिखाता है। तो जो मेडिकल अलर्ट्स के लिए जो हम बात करते हैं कि जो आप ब्रेसलेट्स आते हैं, बायोसेंसर्स होते हैं, वो खास यूज़ करें कि जिससे आपको अलर्ट्स मैसेजेस मिलते रहे। इवन आपके पास ऐसे डायरी रखे कि आप उसमें नोट डाउन कर सकते हैं कि आपको कई बार ऐसा कुछ हुआ तो जब आप फिजिशियंस को देखा और आपको प्रॉपर अपना काउंसलिंग करवाना है तो उस वक्त आपको ये सब जो नोट किया होगा आपने डायरी के अंदर तो वो काम आएगा। And know what to do during an allergic reactions, क्योंकि उसके अंदर एक इम्पोर्टेंट यहाँ पे चीज़ है, एक तो सेल्फ अवेयरनेस। एलर्जी से बचने का एक मैं पॉइंट कहूँ तो एक है सेल्फ अवेयरनेस की जो हम बात कर रहे हैं कि आप जितने अवेयर रहते हैं, जितने अलर्ट रहते हैं, उतने आप ये सब कंडीशंस को अच्छे से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो जो सेल्फ अवेयरनेस की जो हम बात करते हैं वो सबसे इम्पोर्टेंट है यहाँ पे टू प्रिवेंट द allergies. अब बात करें हम मेडिकेशंस की, तो they help and is a treat a symptoms like congestion and runny nose, कि जो एलर्जिक मेडिकेशंस है कि उसके जो सिम्टम्स होते हैं उनको क्योर करने के लिए, लाइक उसके अंदर Antihistamines है, डीकंजेस्टेंट है, कॉम्बिनेशन ड्रग है एंड Corticosteroids. तो सभी को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले समझिए कुछ POPULAR MEDICINES की जो यूज़ होती है एलर्जी के अंदर, तो उसमें से सबसे टॉप पे हम प्रायोरिटी में रखें तो Avil. Avil तो मैं बोलूँ तो आपको घर पे भी रखनी ही चाहिए कि समझो कि आपको कोई एलर्जी है तो आपने प्रॉपर फिजिशियंस के साथ अपना चेकअप भी करा है, उन्होंने भी ये आपको एडवाइस दी है प्रिस्क्रिप्शन देकर प्रॉपर। तो Avil कि जिसकी स्ट्रेंथ होती है और 25 M G usually Avil की स्ट्रेंथ होती है, और Avil जो है उसके अंदर हम मेडिकेशंस देखें तो Pheniramine maleate वो उसके अंदर रही मेन मेडिकेशन है कि जो काफ़ी पॉपुलर है टू ट्रीट द एलर्जी. उसके बाद हम देखें तो Cetirizine है कि जो इसका ब्रांड नेम है Zyrtec Allergy, कि जो एलर्जी को ट्रीट करने में यूज़ होती है। फिर Desloratadine कि जिसका ब्रांड नेम है Clarinex है। Fexofenadine है कि जिसका Allegra और Allegra एलर्जी करके उसके ब्रांड नेम से। Levocetirizine कि जिसका ज़ाइज़ल या फिर ज़ाइज़ल एलर्जी करके उसके मेडिकेशंस अवेलेबल हैं, एंड लोराटाडिन, एलावर्ट और क्लैरिटिन।
उसके अलावा डाइफिनहाइड्रेमाइन भी आप देखें कि जो एक एंटीहिस्टामाइन है कि जो उसके जो सिम्टम्स है एलर्जी के, उसको काफ़ी हद तक कम करके आपको वो एलर्जी में से कम्प्लीटली रिलीफ देता है। तो डिटेल में समझते हैं एलर्जी मेडिकेशंस को। तो जो नज़ल डीकंजेशन है, रनी नोज उसके सिम्टम्स है, उसके लिए पॉपुलर से एंटीहिस्टामाइंस, डीकंजेस्टेंट के समझो कि आपका नज़ल ब्लॉकेज होता है as well as runny nose रहता है, तो उस वक्त भी ये काम करते हैं कॉम्बिनेशन ड्रग्स एंड Corticosteroids. तो समझते हैं सबसे पहले एविल की जो है फिनाइरेमाइन मैलेट। तो जो एविल है फिनाइरेमाइन मैलेट की जो ब्रांड नेम है एविल, उसका सनोफी का मेन प्रोडक्ट है ये, कि जो सालों से लोग यूज़ करते आए हैं एविल को, कि जिसके अंदर मेन मेडिकेशंस हम कहें तो pheniramine maleate, a medical uh, medicines used to treat allergic conditions such as high fever, runny nose, itching skin and skin rashes. कि जब स्किन के ऊपर आपको काफ़ी रैशेस होते हैं, इचिंग होती है, हाई फीवर है एंड साथ में रनी नोज जैसे सिम्टम्स से आपको एलर्जी के कारण, तो उस वक्त ये मेडिसिन जो है वो आपके लिए रामबाण इलाज बन जाती है कि जो हम रामबाण इलाज कहते हैं कैसे मेडिसिन की, वो लेने से वो हंड्रेड परसेंट क्योर हो ही जाएगा। तो ये है एक उसमें से एविल। तो यूजुअली एविल लेने से आपको एलर्जिक कंडीशन काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं और कम्प्लीटली आपको वो सिम्टम्स में से रिलीफ मिल जाते हैं after taking this medications as per the proper guidance of your health care provider. It is also used in prevention and treatment of nausea, vomiting and dizziness due to inner ear disorders, example Meniere, uh, Meniere's disease and travel sickness. Even travel sickness के कारण भी जो नोजिया, वॉमिटिंग और डिजीनेस होता है, ईयर डिसऑर्डर्स की जैसे कि मेनियर्स डिसीज उसमें भी ऐसा होता है, तो उस वक्त भी ये फिनाइरेमाइन मैलेट काफ़ी इफेक्टिव है। एविल की जिसकी स्ट्रेंथ है ट्वेंटी फाइव एम जी की टैबलेट। तो यहाँ पे लिखा है कि it is dangerous to take the preparation except under medical supervision, कि प्रॉपर आपके जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, आप जो जहाँ पे डायग्नोसिस करवाते हैं अपना, वहाँ पे प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शंस के बेस पे ही आपको ये मेडिसिन्स लेनी है, प्रॉपर एडवाइस के साथ ही लेना है आपके फिजिशियंस वगैरह के। तो ये है एक एविल कि जो स्पेशली प्रिस्क्राइब की जाती है फॉर एलर्जिक कंडीशंस और उसके सिम्टम्स को रिलीव करने के लिए।
और भी दूसरे काफ़ी पॉपुलर एंटीहिस्टामाइंस हम देखें तो जिसके अंदर ब्रोमफिनारेमाइन कि जिसको डायमिटेन उसका ब्रांड नेम है, उसके अलावा सेट्रिजिन, तो सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड के जो टैबलेट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं टेन एम जी की उसकी स्ट्रेंथ है। फिर उसके अलावा लिवोसेट्रिजिन्स की जिसकी स्ट्रेंथ है सिर्फ five M G as per the I P. फिर क्लोरफिनारेमाइन, तो क्लोरफिनारेमाइन भी काफ़ी पॉपुलर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोरफिनारेमाइन मैलेट की जिसकी स्ट्रेंथ है सिर्फ फोर एम जी, बट वो भी काफ़ी पॉपुलर है to treat the various allergic conditions. तो उसके जो सिम्टम्स होते हैं एलर्जी के वो अच्छे से क्लीन ओवरकम करती है। क्लेमस्टाइन की जिसका ब्रांड नेम है टेविस्ट, डायफिनहाइड्रामाइन की जिसको ब्रांड नेम है बेनाड्रिल, उसके अलावा फेनो फेक्सोफेनाडिन, यहाँ पे आप देख सकते हैं फेक्सोफेनाडिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट्स एंटीहिस्टामाइन, और यहाँ पे लिखा है लेबल पे एक relief from sneezing, runny nose, itchy watery eyes, itchy nose और थ्रोट की जो सिम्टम्स है स्पेशली किसी भी टाइप की एलर्जी के। एंड लोराटाडाइन एलावर्टेयर क्लैरिटिन की जो उसके मेन ब्रांड नेम है। तो ये एंटीहिस्टामाइंस भी यूज होते हैं to treat the allergic conditions. फिर nasal decongestant, if the symptoms of allergy are runny nose, allergy के कारण समझो कि आपको रनी नोज जैसा हो रहा है, कोल्ड जैसा हो रहा है, नजल ब्लॉकेज जैसा आपको लग रहा है, एंड तो you can use the nasal decongestant to overcome the nasal blockage due to the allergy, जिसके एग्जाम्पल है स्यूडोएफेड्राइन, फिनाइलएफ्रिन एंड ऑक्सीमेटाजोलिन। तो ये मेडिकेशंस यूज होते हैं स्पेशली एलर्जी के कारण होने वाले ये सिम्टम्स को ओवरकम करने के लिए। फिर जो Leukotriene Modifiers है वो भी यूज़ होते हैं कई बार कि समझो कि उसके कारण आपका काफ़ी रनी नोज रह रहा है, उसके अलावा आपको प्रॉब्लम हो रहा है, कोल्ड जैसा हो रहा है, आपको फील हो रहा है, तो उस वक्त जो कोल्ड एंड कफ की जो कंडीशंस प्रोड्यूस हो जाती है, समझो कि आपको स्नीजिंग जैसा हो रहा है काफ़ी बार बार, रनी नोज है आपका, तो उस वक्त आप वो कंडीशन को ट्रीट करने के लिए ल्यूकोट्राइन मॉडिफायर्स है कि जो मॉन्टेल्यूकास्ट है, ज़ारफेल्यूकास्ट एंड जेल्यूटन, ये तीनों को यूज़ कर सकते हैं। कि आप समझो कि मॉन्टेल्यूकास्ट से आपको ठीक हो रहा है तो फिर ज़ारफेल्यूकास्ट या फिर जेल्यूटन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज ये फर्स्ट चॉइस रहेगी आपके पास मॉन्टेल्यूकास्ट। फिर उससे ठीक नहीं होता ज़ारफेल्यूकास्ट, और उससे भी ना हो तो फिर जेल्यूटन आप यूज़ कर सकते हैं। This medications block the chemical that cause the airways to narrow and tighten. कि एलर्जी के कारण समझो कि आपका जो एयरवे है वो समझो कि नैरो हो रहा है, टाइटन हो रहा है, तो ऐसे केमिकल्स जो रिलीज होते हैं कि जो हमारे एयरवेज वगैरह को ब्लॉक करते हैं, तो उनको तुरंत ये ठीक करता है, जिसका नाम है Leukotriene Modifiers, कि जो स्पेशली प्रिस्क्राइब किए जाते हैं जो सिम्टम्स डेवलप हो एलर्जी के, कि जिसके अंदर स्पेशली आपका जो एयरवेज ब्लॉक हो जाता हो, नैरो हो जाता हो, टाइट हो जाता हो, रनी नोज वगैरह के हो, तो उस वक्त ये यूज़ होती है। तो ये था lecture specially on the medications for allergy. अगर आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए and also join on a WhatsApp on nine four two six one eight zero eight three six, PharmaRocks का व्हाट्सअप हेल्पलाइन नंबर। सब्सक्राइब करिए channel. Also access the PharmaRocks study material, test series, video lecture वगैरह ऐप पर अवेलेबल है। तो एंड्रॉयड यूज़र है तो गूगल प्ले स्टोर पर से, आईफोन यूज़ करते हैं तो ऐप स्टोर पर से। लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो good luck and all the best.